नमो बुद्धाय, जय भीम साथियों। आज हमारे बीच में जनपद बस्ती उत्तर प्रदेश से डॉक्टर आशीष कुमार गौतम जी, जो पेशे से एक शिक्षक हैं और अपने पत्नी के साथ में जो मंजू गौतम, वो भी शिक्षिका हैं और दोनों पति पत्नी यहाँ पर बुद्ध पूर्णिमा के पावन पर्व पर भगवान बुद्ध के जन्मस्थली लुम्बिनी नेपाल में आए हुए हैं।
आप एक सभी प्रकार के
हम इनसे कुछ जानकारी करते हैं इस पावन पर्व के अवसर पर। सबसे पहले आपका हमारे चैनल में स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको और आपके इस चैनल को, जिसके माध्यम से मैं पूरे संसार के लोगों को आज इस त्रिविध पावनी वैशाख पूर्णिमा के अवसर पर इस संसार के सभी प्राणियों का कल्याण हो, सबकी स्वस्थ मुक्ति हो और सबका मंगल हो, ऐसी भगवान बुद्ध से हम प्रार्थना करते हैं। और आज इस वैशाख पूर्णिमा के अवसर पर मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ और मैं अपनी पत्नी के साथ पहली बार जो है लुम्बनी इस महान स्थल पर आया हूँ और दर्शन का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। आज का दिन जो वैशाख पूर्णिमा का है, आज त्रिविध पावनी वैशाख पूर्णिमा इसलिए कहते हैं कि भगवान बुद्ध के जीवन में हर इस तिथि को, हर वैशाख पूर्णिमा के दिन कुछ ना कुछ घटनाएँ घटित हुई हैं। तो सबसे पहले पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में जो है भगवान बुद्ध का जन्म यहीं लुम्बनी में हुआ था। और दूसरी बात जो है बुद्धत्व की प्राप्ति 528 ईसा पूर्व में बोध गया में भगवान बुद्ध को 35 वर्ष की उम्र में प्राप्त हुआ था। और इसके साथ ही इसी वैशाख पूर्णिमा को चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण दिवस भी हुआ। तो इस तरह से ये भगवान बुद्ध के जीवन में जो तीन सबसे महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं, जो उन्हें सिद्धार्थ से बुद्ध बनाने में और पूरे संसार में उनकी शिक्षा को फैलाया, वो इस बुद्ध पूर्णिमा जो वैशाख पूर्णिमा की तिथि है इसी दिन हुआ, इसलिए इसे त्रिविधि पावनी बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। और इस अवसर पर हमें ये भगवान बुद्ध की कृपा हुई कि हम आज इस अपने जीवन में बहुत महत्वपूर्ण मैं अपने आप को इस तिथि को मानता हूँ कि मुझे आज के अवसर पर मुझे यहाँ का दर्शन करने के लिए मिला, अवसर मिला। इसके साथ आपके चैनल के माध्यम से मैं सारे संसार के बीच में अपनी बात को रख पा रहा हूँ। इसके लिए आपके चैनल को और आप सभी साथियों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का बहुत बहुत साधुवाद।
चलिए धन्यवाद।